दक्षिण nagpur के पूर्व विधायक सुधाकर कोहले द्वारा जरूरतमंदों को अनाज की किट का वितरण किया गया। साथ ही उन्होंने सभी नागरिकों से लॉकडाउन के चलते घर से बाहर ना निकले यह अनुरोध किया है। आइए उनसे बातचीत की है हमारे संवाददाता संजय मीरे इन्होंने। आइए डालते हैं एक नजर।
दर्शकों, इस समय में INBCN की टीम दक्षिण nagpur के पूर्व विधायक सुधाकर कोहले के ऑफिस में आई हुई है। हम आपको बता दें कि अक्सर ये बात कही जाती है कि विधायक लोग जो है वे बाहर नहीं आ रहे हैं और जनता का कोई भी कामकाज नहीं कर रहे हैं। क्या सच्चाई है लॉकडाउन के चलते? हम सीधा उन्हीं से रुख करते उनसे जानना चाहेंगे। सर, ये बताइए कि लॉकडाउन के चलते लोग घरों के बाहर में है और जो नज़ारा जो देखा जा रहा है वो बिल्कुल सरकार आदेशों का उल्लंघन करते हुए नजर आ रहा है। क्या कहना चाहोगे इन पूरी बातों को ध्यान में रखते हुए?
ये बात तो सही है कि corona संसर्ग रोग है, इसमें यदि डिस्टेंस नहीं रखा गया तो ये corona जल्दी पकड़ लेता है। और जो सारी चीज़ें मैं अभी देख रहा हूँ, मैं घूम रहा हूँ, लोगों से मिल रहा हूँ, लोगों को आह्वान कर रहा हूँ घर में रहने का, डिस्टेंसिंग रखने का, रोड पर गर्दी न करने का, एक जगह पाँच चार से पाँच लोग ज़्यादा नहीं आने का, ये सारी चीज़ें मैं देख रहा हूँ और मैं आह्वान कर रहा हूँ। मैं भी स्वयं शाम में पाँच से छः बस्ती में जाकर लोगों को अवेयर करने का प्रयास कर रहा हूँ। आज सुबह और कल दो दिन से मैं मार्केट में देखा हूँ, काफ़ी गर्दी लोगों ने मार्केट में की है। मुझे लगता है आपने अभी विश्व स्तर का corona का रेशो देखा तो केवल भारत विश्व में corona पर मात करने में आगे है। इसका एकमेव कारण है कि माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी ने बताया हुआ कि डिस्टेंसिंग रखो, क्योंकि corona ये स्वाभिमानी है। जब तक हम corona के पास जाते नहीं, corona हमारे पास आता नहीं। तो हम ये आपको विनती करते हैं इस माध्यम से कि आप सोशल डिस्टेंसिंग रखो, हम घर में भी बाहर किसी से मिलते हुए डिस्टेंस रखा करो, घूमने फिरने में मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक जहाँ तक नहीं हो तो न, मत करो। यदि आप सब्जी में सब्जी लेने जा रहे हो, किराना के दुकान में जा रहे हो, मेडिसिन के दुकान में जा रहे हो, तो वहाँ सरकार ने व्यवस्था की है, तीन तीन फुट के अंतर से वहाँ मार्क कर दिया है, वहाँ खड़े रह के सोशल डिस्टेंसिंग रख के आप वहाँ जाके और सामान खरीदी करो, लेकिन आप गर्दी मत करो, संसर्ग में मत आओ। ये यदि यानी social distancing is a very important for corona, to avoid the corona, और corona को अवॉइड करने के लिए महत्वपूर्ण है। मेरी हाथ जोड़ के विनती है, ये जागतिक स्तर पर आया हुआ बहुत बड़ा संकट है और भारत ये संकट पर मात करने जा रहा है, वो आप ही के माध्यम से। आपने डिस्टेंसिंग रखा है, आपने माननीय मोदी जी ने जो जो कहा है वो आपने उसको, अब उसने उसका आपने अपने कार्यशैली में उसका प्रयोग किया है, जिसके कारण जो पहले दो दिन में डबल रुग्ण आते थे, पेशेंट आते थे, अभी दस दिन में डबल पेशेंट आ रहे। थोड़ा थोड़ा कोरोना का संसर्ग कम ही होने जा रहा है। मेरे हाथ जोड़ के विनती है कि मार्केट में मत घूमो, सोशल डिस्टेंसिंग का सोशल डिस्टेंसिंग रखो, हम समाज में अवेयरनेस करो, घर में अवेयरनेस रखो, ये मेरे हाथ जोड़ के विनती है।
लेकिन कोहले साहब ये बताएं कि यदि लोग लॉकडाउन के चलते घरों में ही रहते हैं तो ऐसे लोगों के ऊपर में जो बेसहारा है या ज़रूरतमंद है उनके ऊपर में भूखे मरने की नौबत भी आ पड़ी है। ऐसे समय में विधायक के तौर पर आप, आप क्या कामकाज कर रहे हो, क्या लोगों को अनाज खिला रहे हो, खाना बांट रहे हो, क्या कहना चाहोगे?
ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा अपनी संस्कृति और परंपरा को। हिंदुस्तान के परंपरा ने इस पर भी मात करने की शक्ति हिंदुस्तान के लोगों को दी हुई है। आज हमने जो देखा है कि बहुत सारे जगह तरुण युवक हो, कोई सार्वजनिक संस्था हो, कोई गजानन महाराज सांस्कृतिक मंडल जैसे मंडल हो, ये लोग इकट्ठा आकर वर्गणी कर कर धान्य जमा करके ऐसे लोगों को धान्य बांट रहे। बहुत सारे जो लोगों ने खाने के डब्बे यानी वो भी लगा दिए। और हम भी, मैं तो कल 20 दिन में ढाई हज़ार से ज़्यादा कुटुंब को कीट, धान्य की किट दे चुका हूँ और हर दिन बांटता हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ बाहर से आया हुआ किराएदार आदमी है, छत्तीसगढ़ से आया हुआ मजदूर है, हम नाही है, भाजी पाला बेचने वाला हो, ऐसे जो लेबर क्लास के लोग हैं, घर में जाके बर्तन मांजने वाले, अभी उनको लोग आने नहीं दे रहे, अब उनको आने नहीं दे रहे, उनको पगार नहीं मिल रहा है। ये सारे ऐसे लोग हैं जो जिनको अभी गत महीना भर से अड़चने चल रहे। हम ऐसे लोगों को ढूंढ ढूंढ कर हमारे माध्यम से, हमारे 25 30 50 दोस्त है, हमने माजी आमदार रोहित राहत कोष करके निकाला है, लोगों को आह्वान किया है। मेरे बहुत दोस्तों ने उसमें काफ़ी अनाज वहाँ हमको दान दिया और किट बनाते हैं। और हर दिन हम आज भी, आज सुबह मैंने 12 फैमिली को ये किट दी है। हर दिन बांटने का काम हम इस मा, इस इस माध्यम से कर रहे हैं। ढाई हज़ार से ज़्यादा कुटुंबों को हमने और अभी तक और ये किट बांटी हुई है। ये हमारे लिए हमारे संस्कृति और परंपरा का वरदान है और कोई भूखा नहीं रहेगा इस हिंदुस्तान में, इस महाराष्ट्र में और मेरे दक्षिण nagpur में। ये बात मुझे अच्छे तरह से याद है।